Hello students, welcome to the channel of Adhyaan Institute of Learning हम लोग integration कर रहे थे, last lecture में हम लोग integration by parts start किये थे उसमें 2-3 question किये थे, वो 6th number का lecture था, अभी हम लोग आज integration का 7th number lecture करेंगे clear है? तो last lecture में integration by parts हम लोग जो किये थे, उसमें formula बताये क्या था u into v का, मनलोग first function और second function, ऐसा कभी भी आए, दो function का multiplication हो और उसका integration निकालना हो, तो हम लोग कैसे निकालेंगे? u into v का formula का यूज करेंगे, तो दोखो इसके लिए क्या करेंगे? u को पहले बाहर करना है, फिर v को integrate करना है, मनलोग first function को बाहर करो, second function को integrate करो, फिर उसके बाद, फिर minus में integration करना है, किसका first function का differentiation करना है, और second function को integrate करना है, और जो result है, उसको फिर एक बाद integrate करना है, ठीक है? अच्छा, ये चीजा हुआ, उसके बाद first function किसको मानेंगे, second function किसको मानेंगे, first function, second function मानने के लिए हम लोग highlight एक formula बताया था, last lecture में, highlight मतलब, I मतलब inverse, trigonometry, ये भी जो भी था, उस sequence का अनुसार, उसको, उसको arrange करना था है, clear है? यहां तक हम लोग last lecture में सीखे थे, आज उसी से आगे कुछ और question करते हैं, क्योंकि ये chapter पूरा question based ही होता है, जितना question practice करेंगे हम लोग, उतना ही अच्छा से concept आएगा, clear है? यहां पर ये question दिये हुआ है, इस question को solve करना है, question देखते हैं लग गया कि दो function है, एक algebraic, एक logarithmic, तो पहला चीज, I, L, A, T, ये highlight लिखते हैं, तो यहां पर ये algebraic है, ये logarithmic है, तो algebraic और logarithmic, ये log वाला, log वाला first आ गया, इसको first बोलेंगे, और इसको क्या बोलेंगे, second बोलेंगे, clear है? उसके बाद अब U into B का मैं यहीं पर formula एक पर लिख दे रहा U को बाहर करना है, B को integrate करना है, फिर minus, DU को क्या करना है, first को differentiate करना है, second को integrate करना है, ठीक है, और इससे जो भी result है, वो इसको integrate करना है, ये formula होता है, तो यहां पर देखो, यहां पर तो यह first हो गया, तो सबसे पहला काम क्या है, first को बाहर करो, तो मैं क्या किया, ln x को बाहर कर ठीक है उसके बाद इसको इंडिग्रेट करना है ठीक है न तो इसको इंडिग्रेट करना है तो यहां पर x को देखो मैं क्या करता हूँ अले चीज यहां पर थोड़ा सा करना है करना है इसको इंडिग्रेट करना है एक यहां तक अच्छा इसके बाद फिर माइनस करेंगे उसके बाद दी इसको क्या करेंगे इसको इंडिग्रेट करेंगे तो 1 by x ठीक है और फिर यह x को इंडिग्रेट करेंगे तो क्या हो जाएगा हम लोग का x to the power 4 by 4 यह ठीक है यहां तक into dx लिए है अब देखो ln x into x to the power 4 by 4 लिख देंगे अच्छा अब देखो इससे यह cancel हो जाएगा तो यहां क्या बचेगा 4 by 4 minus ठीक है अब इसको इंडिग्रेट करेंगे तो हम लोग को पताएगे क्या होगा इसका वैलू x to the power 4 और नीचे पहले से तो 4 था ही यह एक 4 और आ जाएगा ठीक है नेक्स पत्रे नेक्स दोग क्या है इसे में पूला कि इंडिग्रेशन बाइपार्ट में कनवर्ट करना है अगर कोई dissimilar function हो तो function को हम लोग स्वंक्शन में बाइपार्ट से हैं मतलब ज्यादा चांस होता है कि बाइपार्ट से हम लोग स्वंक्शन इंडिग्रेशन बाइपार्ट से हम लोग पढ़ रहा है कैसे क्यों ऐसा बोले जा रहा है क्योंकि इसको अभी एक्जाम्पल करेंगे उसी किलियर हो जाएगा कौन-कौन सा बस या से हम लों करेंगे अब दीडिगो यह ऐिक ऐसा फंक्शन है जो से करेंगे जब इंडिग्रेशन बाइपार्ट से करेंगे he यहां नहीं यहां पर one 1 से multiply कर सकते हैं कि कोई कुछ नहीं बोलेगा ठीक है अच्छा तो 1 से कर लेंगे तो फिर Ilate चेक करेंगे I L A T E यह क्या है log है logarithmic यान कि इसको हम लोग बोलेंगे क्या अब देखो अब यहां पर कुछ भी हम लोग को सोचना नहीं है जागा क्यों नहीं सोचना है क्योंकि ln x अगर है तो यह हमेशा second sorry first function ही होगा फिक है न फिर्स्ट फंक्शन ही होगा logarithmic और यह होगा second ऐसे भी क्यों है ऐसे क्यों कि देखो अगर ln x को अगर second function बोल देंगे तो second function का यहां पर अगर u into dx बोला जाए तो क्या करेंगे यू और v का integration यह करते है न बी का integration जब करना ही होता हम लोग one लेते क्यों जब ऐसे हम लोग करी सकते थे तो फिर यह one लेने से क्या फायदा होता ठीक है तो जब भी यहां पर कुछ नहीं हो अगर हम लोग one ले रहा है तो जो यह question है इसको first माल लो और जो one होगा वो second हो जा जाएगा x आ जाएगा कोई दिक्कत नहीं है फिर यहां minus अच्छा minus करने के बाद देखो आप क्या करना है first वाले को differentiate करना है differentiate कर दिए one by x हो गया ठीक है और ln यह one का integration क्या हो जाएगा x हो जाएगा और फिर जू आएगा इसका result उसको integrate कर लेना है ठीक है यह हो गया x into ln x clear ह फिर minus अब यह दूनों cancel हो कर यहां से क्या बज़ जाएगा x बज़ जाएगा ठीक है प्लस c यह हम लोग आंसर हो जाएगा ठीक है अब यहां पर अब हम लोग एक formula इसको याद रखना है यह बहुत काम का चीज है और बहुत जगा पूछा भी जाता है ln x dx का integration का form क्या होग इसको हम लोग लिख सकते है x ln x minus x plus c जो अभी यहां पर आया दूसरे तरीका से क्या लिख सकते है x को common निकाल कर लिख सकते है ln x minus 1 plus c लिख सकते है और क्या लिख सकते हैं कोई पूछे तो x हम लोग लिख सकते हैं ऐसे ln x by e यह सोचो कैसे यह क्योंकि base e है यह ee 1 हो इसको लेना है और इसको लेना है क्या second लेना है ठीक है second ले लिए कोई दिक्कत नहीं है तो first वाले को बाहर फेकना रहता है हर बार फिर बाहर फेक दिए sin inverse x ठीक है अच्छा first वाले का second वाले का integration करना रहता है तो इसको integrate किये तो इसका answer आ जाएगा x आ जाएगा clear है फिर minus अच्छा minus करने बाद यहाँ पर अब integration का sign करेंगे first वाले को हम लोगों क्या करेंगे differentiate करेंगे इसको देखो इसको जब differentiate करेंगे वन बाई इसका integration का क्या होगा यहाँ पर वन बाई root one minus x square हो जाएगा clear है अच्छा one minus x square और फिर one का integration करेंगे तो उ क्या जाएगा x आ जाएगा और फिर इन डोनों का integration करना है clear है थोड़ा से इसको और अच्छा से में लिख जा रहा हूं sin inverse x कर दिया और sin inverse x यहां पर कर दिया ठीक है यह क्या हो गया x by root में one minus x square dx यहां तक हो गया अब देखो इसका काम खत्म है अब इसको integrate करना है इसको integrate करने के लिए हम क्या सोचे कि भाई one minus x square यह अगर fx है ठीक है तो उसका f dash x यहां पर दीख रहा है exact नहीं दीख रहा है लेकिन आसपास दीख रहा है तो यहां से क्या करते हैं लेट करते हैं one minus x square को मालो में t लेट कर दिया यहां पर क्या हो जाएगा minus 2 x dx equal to dt हम लोग को ऊपर क्या दिख रहा है x dx तो x dx को ऊपर ही रहने दिये और इधर dt by minus 2 नीचे कर दिये अब पूट कर लेते हैं फर्मूला में यहां पर फर्स्ट थाना फर्स्ट में पूट करते हैं तो फर्स्ट में पूट करेंगे यहां पर क्या जाएगा अच्छा और नीचे यह 1 by root अब यह 1 by 2 क्या हो जाएगा यह नीचे वाले क्यों अंदर वाले चीज को में लेट किया था ती यह root t हो जाएगा क्योंकि ना यह root t हो गया कोई दिक्कत नहीं है बस यह इसको इंडिग्रेट कर लेना है तो यानिकि x sin inverse x plus 1 by 2 हो जाएगा यह इसमें कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए अच्छा अब यह ऊपर जाएगा तो t to the power 1 by 2 का integration करना है minus 1 by 2 sorry t to the power minus 1 by 2 dt खिक है तो x sin inverse x plus 1 by 2 अच्छा इसको जब integrate करेंगे तो half में 1 add करेंगे तो half हो जाएगा और नीचे भी half हो जाएगा ठीक है और यह plus c अब t हम लोग क्या लेट किये थे किसको उसका value लिख देते हैं तो t हम लोग किसको लेट किये थे 1 minus x square को 1 minus x square का power 1 by 2 और यह 1 by 2 यहाँ पर आयात यह 1 by 2 और यह 1 by 2 cancel हो गया यह plus c आ गया final answer हम लोग क्या लिख देंगे x into sin inverse x देखो ज्यादा practice होने के बाद आप एक 2 step यहाँ से कम करके लिख सकते हो जल्दी में लेकि मैं पूरा लिख रहा हूँ अभी ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो ठीक है यह हम लोग का final answer हो क्लियर है चलो next question करते हैं next question देखो फिर क्या है e की power x sin x dx ठीक है न यहाँ पर मानलो कि यह i equal to e to the power x integration of e to the power x sin x dx है clear है चलो अब फिर इसमें i-let लगाते हैं i-let लगाते ही देखो क्या हो जाएगा यह कौन से function हो जाएगा sin trigonometric function और फिर यह exponential function तो यह तो हमेंसा second होगा तो सबसे last में आ रहा है और यह first हो जाएगा clear है तो चलो अब इस start करते है तो i equal to हम लोग क्या बोलेंगे इसको यहाँ पर first को पहले बाहर किया कर दिया और second को integrate कर दिया ठीक है कोई दिक्कत नहीं है फिर क्या करूंगा integration का sign first वाल को differentiate किया तो sin x का differentiation cos x हो जाएगा और e का power x का integration e to the power x और यह dx कोई दिक्कत नहीं यहां था तो मतलब कि i equal to हो जाएगा हम लोग क्या है sin x into e to the power x minus अब देखो अब फिर इसमें बात करेंगे तो फिर हम लोग क्या हो जाएगा second हो जाएगा और यह first हो जाएगा clear है तो फिर इसको यह cos x बाहर आ जाएगा ठीक है ना यहां पर मैंने को bracket ले लिया यह cos x को बाहर कर दिया e की power x को integrate कर दिया कोई दिक्कत नहीं है फिर यहां minus minus करते हैं अब देखो अब फिर cos x का क्या करना है differentiation करना है यहां पर cos x का differentiation करना है तो क्या होगा minus sin x ठीक है cos x का minus sin x और e to the power x का e to the power x और फिर इसको फिर से integrate करेंगे ठीक है यह ऐसी है जाएगा clear तो अब सोचो यहां पर कि चलो मैं पहले एक बार लिह ले रहा हूँ sin x into e to the power x यह minus यहां जाकर minus cos x into e to the power x यह minus minus plus और यह minus फिर मिल कर क्या हो जाएगा minus integration of sin x into e to the power x और यहां dx ठीक है डट गया अब देखो यह फिर question ही आ गया ध्यान से देखो तो यह फिर question type पर दिख रहाएक नहीं e to the power x sin x मतलब कि यह चीज हम लोग कितना बार भी यहां पर integrate करते जाए इधर कुछ ना कुछ term बचते जाएगा और यह integration आगे बढ़ते जाएगा ठीक है तो मतलब कि इसका यह आ रहा है यह इसको का ध्यान से देखा जाए यह यहां से यहां तक ढाई था यहां से यहां तक जो आई था यह लिख चल रहा इं ना अलब इन घर को आई हीождения्ट करता है यह i यह i है यह i type को दिख रहा है यह i लिख दिए इस i को इधर फिकेंगे यह 2i हो जाएगा sin x into e to the power x minus cos x into e to the power x फिर i को नीचे आप फिक देंगे 1 by 2 आ जाएगा यह इधर और इधर क्या हो जाएगा sin x into e to the power x minus cos x into e to the power x यहीं तो हम लोग का आंसर हो जाएगा प्लियर है यहां प्लस सी जरूर लिखना नहीं भूलना है यहां भी प्लस सी लिखना नहीं भूलना है ठीक है तो आया हूप आप लोग को यह चीज समझ में आया होगा प्लियर है चलो नेक्स्ट कोर्शन करते हैं नेक्स्ट कोर्शन देखो क्या है यहां पर अभी यहां पर sin हम लोग का i जो दिया है sin 3 ln 5x dx ठीक है यह दो को dissimilar function है इसका तो इसमें इसमें हम लोग क्या करेंगे 1 into multiply कर देंगे ठीक है 1 into multiply करते ही इसको क्या बोल देना है first और इसको क्या बोल देना है second तो first को पहला काम क्या करना है बाहर फेकना है बाहर फेक दिये ठीक है यह composite function है इसलिए composite function को बाहर पहले रख दिये उसको composite function जब भी आएगा उसको first ले ले लेना है और one multiply कर देना है और one जो multiply करेंगे उसको second बोल देंगे sin 3 ln यहाँ पर क्या है 5x dx ठीक है यह चीज़ आ गया और क्या करना है one का integration तो one का integration क्या जाएगा x आ जाएगा clear है कोई दिकत नहीं आता है अब देखो अब आगे अगर हम लोग बात करें तो फिर minus का sign लेंगे अब इसको क्या करना रहता था है differentiate करना रहता था इसको differentiate करेंगे तो क्या लिखेंगे cos 3 ln 5x ठीक है अब अंदर वाले portion को करेंगे तो 3 ठीक है फिर 3 अच्छा अब अंदर वाले portion करेंगे तो 3 हो जाएगा और into यह ln 5x ln 5x को करेंगे तो क्या आजाएगा 1 by 5x ठीक है और 5x को करेंगे तो फिर आजाएगा 5 आजाएगा ठीक है अब बात आता है कि second function का क्या करना है integration करना है तो 1 का integration x हो जाएगा यह finally यहां से यहां तक हम लोगा dx बन जाएगा इससे तो यह cancel हो गया इससे यह cancel हो गया ठीक है तो finally हम लोगा बच किया गया यहां पर यह i equal to चल रहा है भी हम लोगा तो i equal to क्या बच गया यहां पर x into sin 3 ln 5x अच्छी तरह से समझना यह कुछ नहीं यह इसको second बोल दिया यहां पर कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए तो i equal to देखो फिर x into sin 3 ln 5x ठीक है अब second बोल को क्या करना है second बोल को फिर integrate करना है एक साजागा इसका answer फिर अब बात करेंगे हम लोग formula का तो minus करेंगे यहां पर ठीक है minus करने के बाद formula start करेंगे तो पहले पार क्या करना है differentiation करना रहाता था तो cos x का differentiation अगर हम लोग करेंगे तो क्या होता था minus sin x होता है न पॉस x का differentiation क्या होता है minus sin अब sin के बाद क्या करनेंगे 3 ln 5x ठीक है न 3 ln 5x 3 को बाहर किये 3 आ गया ln 5x ln 5x का 1 by 5x और फिर यहां पर क्या 5 और फिर जो बच गया यहां पर यहां पर जो 1 बचा उसका integration क्या हो जाएगा x हो जाएगा फिर यहां से यहां तर dx और यह close bracket क्लिर है कुछ घबरा रहा नहीं है simple calculation है x into यहां पर क्या लिखेंगे sin 3 ln 5x ठीक है minus अच्छा अब देखो अब इसको क्या करते है न एक बाद direct multiply कर लेते हैं तो अगर ब्रेकेट में multiply करेंगे क्या आएगा यहां पर minus 3x ठीक है न इसको multiply करते हैं तो minus 3x cos 3 ln 5x ठीक है न 3 cos ln 5x यहां जाएगा कोई दिकत नहीं है इसमें यहां तक अच्छा अब देखो अब यह minus minus plus फिर देखो यहां से यह cancel इससे यह cancel यह 3 और यह 3 तो अंदर है न यह 3 नहीं आएगा यह 3 बाहर है यह 3 और यह 3 यह minus minus पर ले plus होगा और फिर plus minus minus यह minus 9 हो जाएगा clear है माइनस 9 होकर और यह integration का sign है integration के sign से क्योंकि यह 3 बाहर आए था अंदर क्या बचेगा फिर अभी sin 3 ln 5x ठीक है ln 5x और dx प्लियर है यह चीज़ बचेगा अब देखो अब यहाँ पर फिर देखो तो यह question type का बन गया ना फिर तो यह question वाला term ही आ गया यह question वाला term आ गया तो इसको फिर i late कर लेंगे आ इसको लेट करेंगे assume कर लेंगे माल लेंगे x into sin 3 ln 5x minus 3x cos 3 यहाँ पर cos 3 ln 5x ठीक है ना sin 3 ln 5x minus 3x cos 3 ln 5x ठीक है यह आ जाएगा तो हम लोग final निकालना क्या है i ही निकालना है i equal to हम लोग क्या लिखेंगे फिर अब देखो i equal to अब इसको जैसे जिस form में लिखना है लिख सकते हो अगर common निकालना चाहरे हो तो x common निकालकर x by 10 आ जाएगा ठीक है x यहां भी है यहां भी है यहां पर क्या बचेगा फिर हम लोग का sin 3 ln 5x ठीक है ना यह चीज़ आ जाएगा फिर minus 3 cos 3 ln 5x यह ऐसे और फिर c plus c यह answer आ जाएगा कुछ मुश्किल नहीं है कुछ मुश्किल है ही नहीं बस simple करना क्या है इसको one by one integrate करते जाना है और process follow करना है और यहां पर एक चीज़ यह chain rule का differentiation अच्छी तरह से आना चाहिए और minus plus को बस balance करना है अच्छी तरह से final park की हम लोग का answer जम object असानी से आ जाएगा clear है where go चलो next करते है next दखो आप क्या है cqx dx अब दखो यह similar function है similar function है इसको क्या करते है इस function को हम लोग ऐसे solve करेंगे तो ज्यादा असानी हो जाएगा sec x into sec square x dx ठीक है अच्छा अब बात आता है कि इसमें इसको integration by part से solve करना है तो कैसे solve किया जाए कि इसको first माना जाए कि इसको second माना जाए क्योंकि दोनों तो sec का function है तो देखो इसको हम लोग को जिसका integration हम लोग को पता रहता है उसी को न second मानेंगे यहाँ पर हम लोग six square x का पता है इसको क्या करो आप लोग two मान लो ठीक है इसको first मान लो clear है तो i equal to हम लोग क्या बात करेंगे यह first वाला बाहर जाएगा तो इसको बाहर फिको ठीक है second वाले को हम लोग को पता है कि sec square x का integration क्या होता है 10x होता है ठीक है अच्छा अब sec x का differentiation पता है हम लोग क्या होता है sec x into 10x होता है ठीक है और फिर sec square x का integration क्या होता है sorry 10x होता है 10x और फिर finally ये सब को मिला कर फिर से एक बार integrate कर देना है कुछ मुश्किल काम नहीं है ठीक है न अच्छा आप देखो अब i equal to हम लोग बात कर रहे है तो ये इधर वाला तो कोई दिकत नहीं तो ऐसे ही का ऐसे हो जाएगा sec x into 10x हो जाएगा अच्छा आप देखो अब इसमें अंदर वाले चीज को बात करें इसको integrate करना है ये sec x का sec x रहेगा ठीक है अच्छा और इसको अगर multiply कर दे तो ये कितना हो जाएगा 10 square x dx ठीक है अच्छा फिर एक लाइन और लिखते है sec x into 10x ठीक अच्छे समयना फिर यहां माइनस अब sec x into 10x अब देखो 10x को हम लोग क्या लिख सकते है sec x को 10x को हम लिख सकते है sec square x minus 1 dx अपकॉस लिख सकते हैं कोई लिखत नहीं यहाँ पर तो sec x into 10x minus अगर इसको अब multiply किया जाए हम लोग क्या लिखा क्या आएगा sec q x dx sec q x dx minus और यह minus और यह minus मिलकर plus हो जाएगा प्लस एक ही बार लिख देता हूं मैं direct वहीं बोलेगा कि यह plus कहां से आ गया तो अभी मैं समझा रहा हूं sec x और यह dx देखो यह इससे multiply होगा तो sec x dx होगा और यह minus sec x dx होगा और यह minus जो है यह तो दोनों के साथ multiply में है इसलिए यह minus और यह minus मिलकर plus होगया sec x dx ठीक है अब देखो अब आसान हो गया क्योंकि हम लोग को कुछ ना कुछ टर्म दीग गया यहां पर sec x into 10x अब देखो यह cqx को हम लोग आई लेट कर सकते हैं यहां पर i की कोल है तो i बोल दिए इसको कोई दिक्कत नहीं है इसको i बोल दिए और फिर यहां पर plus sec x dx हम लोग को यह कर दिए sec x dx का integration हम लोग पहले कर चुके हैं तो यह आएगा इधर यह 2i हो जाएगा और यहां क्या होगा sec x into 10x और इसका integration क्या होता है इसका integration का बहुत सरा form में लिखाया था ठीक है या फिर इसको direct अगर करना है तो sec x plus 10x और by sec x plus 10x से difference multiply और divide करके इसको अभी यहीं पर कर सकते हो लेकिन मैं बोला था क्या इसको आज यह formula हम लोग को याद भी रखना है इसका क्या हो जाएगा plus ln sec x plus 10x ठीक है न यह हो जाएगा तो finally हम लोग अगर i का बात करें और यहां plus यह हो जाएगा तो i का बात करें तो क्या हम लोग बोलेंगे 1 by 2 चीक है और क्या बोलेंगे sec x into 10x ठीक है plus ln sec x plus 10x ठीक है यह सब chapter में एकदम हरवडाना नहीं है एकदम patience से इस साथ काम करना है यह answer हो जाएगा ठीक है न कुछ मुश्किल काम नहीं है बहुत ज़्यदा tough नहीं है बस sec q x ठीक है sec x into sec square x करके इसको आगे proceed किये और यह answer आगे हम लोग लोग के ठीक है यह question बहुत important है आगे इस टाइप और भी एक दो question होगा जो कि board में पूछा जाता है ठीक है न सब्सक्राइब करते है next question करते है next वह क्या है इसमें by parts में हम लोग क्या बोला जा रहा है कि type 1 हम लोग क्या सीखें है normal question जो की simple इसे x square into e to the power x ऐसे form में रहाता था जिसमें एक form जो algebraic होता था वह दो या टीन step में integration करने के बाद वह खतम हो जाता था हम लोग का final answer आ जाता था ठीक है second type क्या बोल रहा है single function जैसे कि ln x sin inverse x 10 inverse x इस type कराएगा वो सब question में क्या करना है one अपने से multiply करना है ठीक है second type हो गया third type क्या हो गया जैसे cqx e की power x sin x या फिर ऐसा यह सब type के question में इतना पता है हम लोग की एक integration करते हुए जो integration के part में उधर ही कहीं न कहीं जो question वाला term था वही आ जाएगा ठीक है ना question वाला term जैसे कि इसमें क्या गया था cqx question का term था वही आ गया था यहाँ पर ठीक है ना इसके पहले वाला भी एक दो question की है उसमें भी वही चीज़ हुआ था तो third type वाला हो गया जो question वाला term था वहीं integration करने के बाद term आ गया था ठीक है इसके बाद एक formula और याद रखना है हम लोग को कि first और second को integrate करना है dx ठीक है ना तो देखो first को बाहर करना है second वाले को integrate करना है minus first वाले को differentiate करना है second वाले को second time integrate करना है फिर प्लस तो यहां पर single function है इसको एक बार differentiate किया गया फिर first वाले को double differentiate किया गया तो double differentiate जब किया गया तो second वाले को triple times integrate किया गया फिर जब इसको triple times integrate किया गया तो इसको four times integrate किया गया और sign देखो alternate हो जाएगा प्लस माइनस प्लस फिर माइनस ऐसे बढ़ते चला जैगा जब तक एक टर्म क्फटम न हो जाए когда मतलब क्हुंस टर्म खतम होगा अग्झिसियज़्यर्मेंसेशन वाला ही टर्म खत्म होगा क्योंकि इंडिगरेशन वाला टर्म तो वतने चा याद हो गया हीं उगा फर्स्ट टर्म को बाहर करना है, फिर माइनस फर्स्ट टर्म को डिफरेंसियेट करना है, फिर फर्स्ट टर्म को डिफरेंसियेट करना है, फिर फर्स्ट टर्म को तीन बार इंडिफरेंसियेट करना है, फिर फर्स्ट टर्म को तीन बार इंडिफरेंसियेट करना है, फिर फर् को हम लोग को solve करना है इसका मतलब क्या है कि यह first हुआ हम लोग का है ठीक है और यह second हुआ है यही न तो question में पहला चीज क्या था कि first को as usual लिख देना है xq-5x2-7x plus 9 लिख दिया इसको क्या करना है एक बार इंडिग्रेट करना है एक बार इंडिग्रेट कर दो यह की पावर 3x by 3 हो जागा कि नहीं clear है फिर प्लस हो गया तो minus का sign अब इसको एक बार differentiate करो करते हैं 3x square minus 10x minus 7 अब इसको क्या बोला है फिर इसको दो double time मतलब कि second वाले को क्या करना है double time इंडिग्रेट करना है double time इंडिग्रेट मतलब एक बार इंडिग्रेशन तो यहां होई गया है अब इसी टर्म को एक बार और ठीक है अब फिर plus का time खतम हो गया अब आगया minus तो minus लिखेंगे अब इसको differentiate करो यहां क्या आगया 6 क्लिए रहे और फिर इसको इंडिग्रेट करो e to the power 3x और यह 3 और 27 मिलके कितना हो जाएगा 81 तो अब इंडिग्रेट नहीं करेंगे यह 0 हो जाएगा और जो 0 होगा यह वाला term तो 0 हो जाएगा या आगया वाला term सब 0 ही होना है यह हम लोग का final answer हो जाएगा और प्लस सी लिखना नहीं बोलना है अब बास में कुछ मुश्किल काम नहीं था ठीक है एक question और करते है इसका x square minus 5x sin 7x dx ठीक है तो पहला क्या काम करना है x square minus 5x को बाहर करो इसको क्या करो एक बार integrate करो sin x का integration क्या हो जाएगा minus cos 7x by 7 ठीक है अच्छा minus प्लस हो गया तो minus इसको differentiate करो 2x minus 5 फिर इसको क्या करना है integrate करना है तो cos x का integration cos x sin x तो minus sin यहां पर है वही यह है और sin 7x और by 7 तो 7 7 49 हो जाएगा ठीक है यह minus हो गया तो अब यहां plus लेंगे प्लस लेंगे ना अब इसको integrate करेंगे तो sorry differentiate करेंगे कितना है तो आएगा 2 आगया इलियर है अच्छा 2 आया तो अब sin 7x को फिर से लोग integrate करेंगे तो minus आएगा minus minus से सो क्या बनाएगा plus बनाएगा plus हो गया और cos 7x और यह by 7 तो 49 इंटू 7 ठीक है तो 49 इंटू 7 लिख दे रहा हूंगे यह यह आ जाएगा और फिर plus c यही हम लोग अंसल हो जाएगा एक लाइन में अब इसमें 3 term है ठीक है तो 3 term है तो कैसे करेंगे सुचना है इसको क्या करते हैं फर्स्ट करते हैं और इसको second कर लेते हैं माल लेते हैं ठीक है क्योंकि यह trigonometric function है और यह algebraic है ठीक है तो पहला चीज़ काम क्या होता है फर्स्ट वाले को बाहर फेकते हैं बाहर फेक दिया ठीक है second वाले को क्या करना है अब integrate करना है तो second वाले को integrate करना है तो कैसे करना है अब में task कीजिए हूँ हम लोगा तो सेकेंड वाले को बाहर फिक कर एगर सेकेंड वाले के लिए हम लोग 10x इंटू 6 square x dx है फिर माइनस अगर हम लोग बात करते तो इसको differentiate करना रहता है तो 2x कर दिये और फिर इसको integrate करना रहता था 10x इंटू 6 square x और फिर यहां से dx अब देखो तो पहला चीज अब इसमें हम लोग 10x इंटू 6 square x है तो इसमें कुछ ना कुछ ऐसा जरूर करेंगे जिसे हम लोग काम बन जाए जहो कैसे करते हैं x square यहां पर हम लोग क्या लिखते हैं 10x लिख दिये हैं अच्छा इंटू क्या करते हैं sec x लिख ले है और फिर sec x dx लिख लेते हैं फिर minus 2x फिर 2x सेख लेख है इंटू sec x dx क्लियर है यहां पर यह लिखने का मतलब क्या हुआ अब यहां पर अगर हम लोग को पता है कि इसको अगर हम लोग F माने, sec x को अगर F माने, तो यहां से यहां तक हम लोग का F' दिख रहा है, दिख रहा है न, तो लिट कर लेते हैं, sec x equal to T, ठीक है, तो क्या हो जाएगा ये, sec x into 10x dx equal to क्या हो जाएगा, dt हो जाएगा, तो यहां बदो क्या होगा, x square, ये x square का तो बाहर करना को दिखत ही नहीं है, तो sec x dx को dt को बोल दिए और इसको T, यहां क्या हो जाएगा, t dt, कोई दिखत नहीं है, t dt, माइनस, फिर अंदर भी यहां पर, ये 2x तो बाहर है, और इसको जो integrate करना है, ये हो जाएगा, t dt, फिर बाद में हम लोग इसको convert कर लेंगे, और यहां dx है, क्या हो जाएगा, t square by 2, बिले रहे, t square by 2, बस और क्या, अब फिर minus, यहां पर भी हम लोग का integration 2x, और यहां पर क्या हो जाएगा, t square by 2, ठीक है, चलो ठीक है, और यहां पर dx है, अब t क्या लेट किये थे, sec x, यानि कि कुल मिला कर ये क्या हो गया, x square, और sec square x by 2, minus, ये 2, 2, 2, cancel हो जाएगा, ठीक है, यहां x into, अब क्या होगा, sec square x dx, clear है, sec square x dx, आगया, तो बस अब काम बन गया, कि हम लोग का से कश कश्वार एक्सदीक्स अब यहां सब्लोग स्वयदी कर लेना है तो यह कैसे करेंगे अभी इसको समाज़ना अच्छा से प्छीए तो यहाँ पर हम लोग अगर ads isTuerces स्क्वायर तो इधर हो गया अच्छा इसमें अगर हम लोग फिर यू इंटो वाल टर्म लगा देंगे यू को बाहर करेंगे वी को डिफ्रेंसेट करेंगे एडियेट करेंगे तो इसका फाइनल एंशर भी मैं लिग देर हूं यहाँ है ठीद माइनस 2x इंटू 10 x by 2 आ जाएगा यहाँ पर ठीक है इसको आप लोग कर सकते हो ना असानी से कर सकते हो कोई दिकत नहीं है फिर प्लस 2 अच्छा और यहाँ पर क्या आएगा 1 by 2 ठीक है एलन सेक एक्स एलन सेक एक्स और यह क्लोज बैकेट और फिर प्लस यह कैसे किए यहां से यहां तक यहां से यहां तक अगर करना हो तो आप लोग को मैं बता दे रहा हूं यहां पर c² x dx फिर यहां से यहां तक आईलेट लगा लो ठीक है आईलेट लगाने से मतलब कि यह एलजेवरिक और यह टिर्वरमेट यह फर्स्ट हो गया और यह सेकंड ह हो गया ठीक है तब फर्स्ट और सेकंड बोलकर इसको असानी से सॉल्व कर सकते हैं फर्स्ट को बार को इसको इंडिग्रेट करो यह इंडिग्रेट करेंगे तो हम लोग का यहां से यहां तक लाक्टर मा जाएगा प्लियर है और इधर का तो होई चुकत है यही फाइनल हम लो गैं की काईश दूर को अपप लोग अच्छी तरह से प्राक्टिस करो सब बनेगा यही फर्मूला है यही सब पैटरन है इसका कुछ दरना नहीं है मनाते रहना है जितना प्रेक्टिस करो atual ही अच्छा पायज अपनेंस अथी करना है तो अगर वीडियो अच्छा लग